तो भाई जहां पिछली 3 वीडियोस में हमने देखी थी चेन्नई सुपर किंग्स, RCB और mumbai indians की स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 फॉर IPL 2025, आज की वीडियो में हम नजर डालेंगे उस टीम की स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 पे जो कि थी पिछले आईपीएल की चैंपियन। हाँ, मैं बात कर रहा हूं none other than Kolkata Knight Riders की। कसम से बता रहा हूं भाई, जब आप भी कोलकाता की स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 देखेंगे ना तो आप भी ये कहने मजबूर हो जाएंगे कि भाई kkr का फिर से एक बार ऐसा स्क्वाड बना है कि ये लोग अपने टाइटल को डेफिनेटली डिफेंड कर सकते हैं। लेकिन इस स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 में एक चीज देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि आखिर इस प्लेइंग 11 का कप्तान कौन बनेगा, क्योंकि भाई श्रेयस अय्यर जो कि पिछले साल kkr के कैप्टन थे वो इस बार जा चुके हैं पंजाब में और जाहिर सी बात है उस टीम के वो कप्तान बनेंगे। तो ऐसे में kkr का इरादा सिर्फ एक अच्छी प्लेइंग 11 का निर्माण करना ही नहीं होगा, बल्कि साथ में एक अच्छा कप्तान भी ढूंढना होगा। तो आओ यार, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और नजर डालते हैं kkr की स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 पे फॉर IPL 2025। अगर अभी तक आपने CSK, RCB या फिर mumbai indians की स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 वाली वीडियो नहीं देखी है तो यहां पे आई बटन पे क्लिक करके आप किसी वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। पर जैसा कि आप जानते ही हैं कि हर टीम की स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 देखने से पहले हम ये देखते हैं कि आखिर उस टीम के स्क्वाड में प्लेयर्स कौन कौन से हैं। तो आओ यार एक बार kkr के लिए भी देख लेते हैं कि आखिर इनके स्क्वाड में खिलाड़ी कौन कौन से शामिल हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि kkr ने mega auction से पहले ही 6 प्लेयरों को रिटेन कर लिया था। पहले थे रिंकू सिंह जिनको रिटेन किया था 13 करोड़ में, उसके बाद आंद्रे रसल, सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती को रिटेन करा था 12 करोड़ में, हर्षित राणा और रमनदीप सिंह को रिटेन करा था पूरे 4 करोड़ में। लेकिन उसके बाद जब बारी आई mega auction की तो भाई इन्होंने सबको चौंका दिया जब इन्होंने खरीदा वेंकटेश अय्यर को पूरे 23.75 करोड़ में। अय्यर के बाद जिस प्लेयर पे सबसे ज्यादा पैसे खर्च करे वो थे एनरिच नॉर्किया, जिनको खरीदा 6.5 करोड़ में। उसके बाद सबसे ज्यादा पैसे खर्च करे क्विंटन डिकॉक पे, जिनको खरीदा 3.6 करोड़ में, रघुवंशी को लिया 3 करोड़ में, स्पेंसर जॉनसन को लिया 2.8 करोड़ में, गुरबाज को लिया 2 करोड़ में, मोइन अली को 2 करोड़ में, वैभव अरोड़ा को 1.8 करोड़ में, रॉबमैन पावल को 1.5 करोड़ में, अजिंक्य रहाणे को भी 1.5 करोड़ में, उमरान मलिक को 75 लाख में, मनीष पांडे को 75 लाख में, अनुकूल रॉय को 40 लाख में, लवनीत सिसोदिया को 30 लाख में और मयंक मार्कंडे को भी पूरे 30 लाख में। हर टीम की तरह जो kkr के पास भी 120 करोड़ का बजट था, उसमें से kkr ने 119.95 करोड़ रुपए खर्च करे और अपने पर्स में बचाए मात्र 5 लाख रुपए। लेकिन भाई हर टीम जो कि 25 प्लेयर मैक्सिमम खरीद सकती है, kkr ने उन 25 प्लेयरों में से मात्र 21 ही प्लेयर खरीदे। लेकिन मैक्स टू मैक्स हर टीम जो 8 ओवरसीज प्लेयर्स बाय कर सकती है, kkr ने उन 8 ओवरसीज प्लेयरों का कोटा पूरा कर लिया। मैं यहां पे आपको फिर से याद दिला देता हूं कि kkr के पास जो 8 ओवरसीज के प्लेयर हैं वो हैं Andre Russell, Sunil Narine, Anrich Nortje, Quinton de Kock, Spencer Johnson, Gurbaz, Moeen Ali और रॉबमैन पावेल।
तो अब जहां हमने कोलकाता नाइट राइडर्स के पूरे स्क्वाड पे नजर डाल ली है, अब इस स्क्वाड में से निर्माण करते हैं kkr की स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 का फॉर IPL 2025। तो इस स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 में जो मेरे ओपनर्स रहेंगे वो होंगे क्विंटन डिकॉक, और क्विंटन डिकॉक के साथ हम ओपनिंग कराएंगे जो कि पिछले सीजन में kkr के लिए धमाकेदार ओपनिंग करके आए थे। हाँ, मैं बात कर रहा हूं सुनील नारायण की। ओपनिंग से आगे बढ़े तो फर्स्ट डाउन पोजीशन पे मैंने रखा है अजिंक्य रहाणे को, जिनको मैंने kkr का कप्तान भी घोषित किया है। मैं जानता हूं कि मेरे इस डिसीजन के बहुत लोग खिलाफ होंगे, बहुत लोग को लग रहा होगा कि यार रहाणे की खुद की पोजीशन स्टेबल नहीं है, आखिर आप उसको कप्तान कैसे बना सकते हैं। भाई जिस तरीके से इस समय अजिंक्य रहाणे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में खेल रहे हैं ना, भाई इस समय कोई भी टीम उनको 100% अपनी टीम में शामिल करने को देखेगी। एंड साथ ही साथ मैं तो ये भी कहूंगा भाई कि यार kkr में कोई ऐसा प्लेयर है ही नहीं जिस पे आप भरोसा करके कप्तान बना सके। आपकी टीम पिछले साल टाइटल जीत के आई है, तो ऐसे में आप किसी औंगे पौंगे प्लेयर को कप्तान नहीं बना सकते हैं। बहुत लोग कह रहे हैं कि वेंकटेश अय्यर कप्तान बनेंगे, लेकिन भाई सच तो यही है ना कि अय्यर के पास घंटा अनुभव नहीं है कप्तानी का। उसके अलावा भी आपको टीम में जो प्लेयर्स देखने को मिलते हैं, चाहे नारायण हो गए, चाहे रसल हो गए, चाहे क्विंटन डिकॉक हो गए, इन्होंने भी कहीं ऐसी खास कप्तानी नहीं कर रखी है। लेकिन रहाणे इस स्क्वाड के अंदर इकलौते ऐसे प्लेयर हैं भाई जिस बंदे के पास कप्तानी का दिमाग तो है, जहां भी जाता है कप्तानी में झंडे गाड़ के आता है। भले ही एज अ प्लेयर ज्यादा कंट्रीब्यूट ना कर पाए, लेकिन उस बंदे की कप्तानी स्किल्स को लेके कभी किसी को कोई शक नहीं रहा है। तो इसीलिए मैं रहाणे को फर्स्ट डाउन पे रख रहा हूं। और भाई देखो, अगर तुमको अब भी थोड़ी सी गलतफहमी हो रही है तो मैं तुमको नंबर के साथ बता दूं कि इस समय जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी चल रही है उसमें रहाणे 5 इनिंग में 250 रन मार चुके हैं, 50 की एवरेज और 162.33 की स्ट्राइक रेट से। भाई उस बंदे की पारियां देखो कैसे खेल रहा है, 31 बॉल पे 52 not out, 25 ball पे 51 not out, और हाल ही में बंदा खेल के आया है 54 बॉलों पे 95 रन की पारी। तो अगर आप ऐसे प्लेयर को टीम में नहीं शामिल करेंगे तो आखिर किसको करेंगे? और अगर भाई रहाणे आपकी टीम में शामिल हैं तो रहाणे ही आपकी टीम के कप्तान बनने चाहिए। कुछ वक्त पहले यह खबर भी सामने आ गई थी कि रहाणे की ही कप्तान बनने के चांसेस सबसे ज्यादा है, वो नंबर 1 कंटेंडर हैं kkr के कप्तान बनने के लिए। वैसे क्या रहाणे के अलावा आपके मन में ऐसा कोई नाम है जो kkr का कप्तान बन सकता है IPL 2025 में? तो उस नाम को कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिएगा। रहाणे के बाद फोर्थ पोजीशन पर रखा है उस प्लेयर को जिसपे भैया kkr ने IPL 2025 के mega auction में सबसे ज्यादा पैसे खर्च किए, पूरे 23.75 करोड़ रुपए। हाँ, मैं बात कर रहा हूं वेंकटेश अय्यर की। वेंकटेश अय्यर फोर्थ पोजीशन के लिए एकदम सूटेबल है। फिफ्थ पोजीशन पे आए तो यहां पे रखा है उस प्लेयर को जिसको सबसे ज्यादा पैसे देके kkr ने mega auction से पहले रिटेन कर लिया था। हाँ, मैं बात कर रहा हूं रिंकू सिंह की। देखो, रिंकू सिंह को ज्यादा लेट करने की गलती यहां पे kkr को नहीं करनी चाहिए। जो गलती वो पिछले सीजन में कर रहे थे अगर भाई सबसे पहले रिटेन करा है तो कम से कम फिफ्थ पोजीशन पे भेज दो, जहां पे आके कई बार उनको टिकने का मौका ही मिल जाएगा और एक बार टिक जाएंगे तो फिर जाते जाते क्या धमाका मचाएंगे ये तो सबको पता है। रिंकू सिंह से आगे बढ़े तो छठी पोजीशन पे दिखेंगे आंद्रे रसल, जो पोजीशन उनके लिए एकदम परफेक्ट है, जहां पे आएंगे और सीधे जाके चौके छक्के लगाएंगे, मस्त टीम के लिए मैचेस फिनिश करेंगे। रसल के बाद रमनदीप सिंह को यहां पे मैंने रखा है। रमनदीप सिंह वही हैं जिन्होंने हाल ही में इंडिया के लिए डेब्यू किया T20 में और ठीक ठाक डेब्यू रहा, बैटिंग भी कर लेते हैं, जरूरत पड़े तो बॉलिंग भी कर सकते हैं। रमनदीप सिंह के बाद यहां पे मैंने रखा है स्पेंसर जॉनसन को। उसके बाद 9th position पे रखा है हर्षित राणा को, जो कि भाई as an uncapped player team में रिटेन हो गए थे। गौती भाई की कृपा थी, मात्र 4 करोड़ में kkr ने इनको mega auction से पहले रिटेन कर लिया था। खैर राणा से आगे बढ़े तो 10वीं पोजीशन पर रखा है वरुण चक्रवर्ती को, जो कि पिछले सीजन में भाई kkr के one of the best bowler रहे थे, जहां जा रहे थे भाई मैन ऑफ the match ही बन के आ रहे थे। लेकिन अब बात करें अगर 11वें प्लेयर की तो यहां पे रखा है मैंने उस प्लेयर को जो कि पिछले सीजन में भी हर्षित राणा का जोड़ीदार बना हुआ था, खासकर जब बात आती थी पेस डिपार्टमेंट संभालने की। यहां पे मैं बात कर रहा हूं वैभव अरोड़ा की। तो अगर आप इस प्लेइंग 11 की तरफ देखें तो एक अच्छा खासा बैलेंस नजर आता है। स्पिन डिपार्टमेंट संभालने के लिए सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती जैसे प्लेयर हैं और वहीं पेस डिपार्टमेंट संभालने के लिए हर्षित राणा है, वैभव अरोड़ा है, साथ में स्पेंसर जॉनसन भी हैं और आंद्रे रसल भी हैं। उसके बाद भी जरूरत पड़ जाए तो वेंकटेश अय्यर ही बॉलिंग डालना चाहते हैं और भाई रमनदीप सिंह भी ठीक ठाक बॉलिंग करा सकते हैं। खैर जहां मैंने प्लेइंग 11 बता दी है तो लगे हाथ दो इंपैक्ट प्लेयर्स भी आपको बता देता हूं। तो अगर भाई इंपैक्ट प्लेयर के रूप में किसी बैट्समैन की जरूरत पड़े तो रघुवंशी का इस्तेमाल यहां पे किया जा सकता है। और अगर लगे कि यार स्पिनर्स जो हैं वो कम पड़ रहे हैं, वरुण चक्रवर्ती और नारायण के अलावा एक और स्पिनर की जरूरत यहां पे पड़ सकती है। वैसे देखो भाई 8 ओवर से ज्यादा आसानी से किसी मैच में स्पिनर्स डालते नहीं हैं और भाई जिस लेवल के बॉलर नारायण और वरुण चक्रवर्ती हैं भाई इनके 8 ओवर्स के साथ कुछ समझौता करना पड़ जाए कि भाई इनको देने का मन नहीं कर रहा है, ज्यादा पिट रहे हैं, ऐसा किसी मैच में होगा नहीं। लेकिन फिर भी अगर लगे कि हाँ भाई बहुत ही अच्छी पिच है, स्पिन को सपोर्ट कर रही है, तो एक नाम है मयंक मार्कंडे का, जिनको आप as an impact player team में ला सकते हैं। तो दो इंपैक्ट प्लेयर जिनके नाम मैंने आपको बताए, पहले हैं रघुवंशी और दूसरे हैं मयंक मार्कंडे। तो ये थी kkr की strongest playing 11 for IPL 2025। अब जो भी ये वीडियो देख रहा है आप इस प्लेइंग 11 को 10 में से आखिर कितनी रेटिंग देंगे, कमेंट सेक्शन जरूर बताइएगा। और इस स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11 के साथ क्या kkr एक बार फिर से टाइटल को डिफेंड कर सकती है, अपना जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर देना। और याद से भाई डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए हुए लिंक से हमारे telegram channel crictime with joshi को ज्वाइन करना तो बिल्कुल ना भूलना, जहां पे IPL 2025 और क्रिकेट वर्ल्ड की हर बड़ी अपडेट, हर इंपॉर्टेंट अपडेट, इस समय बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी भी चल रही है उसको लेके भी हर भाई जो बड़ी अपडेट है, जो रेयर वीडियोस है, रेयर क्लिप्स है, सब आप तक आती है हमारे telegram channel crictime with joshi पे। तो याद से भाई डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए हुए लिंक से उसे ज्वाइन कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।